बहुत झंझट का काम है, नहीं होगा ये वो। थोड़ा आर्ग्यूमेंट होता हम लोगों में, कुछ होता तो इससे अच्छा है काम भी हो गया, अब आर्ग्यूमेंट भी नहीं होगा, मुझे कुछ करना भी नहीं पड़ा। कढ़ाई ली है, ये आपने अधिकतर देखी होगी। Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की शुरुआत जो है वो कुछ इस तरीके से हो रही है, बहुत ही फैलावे के साथ। तो आज मैं बहुत सारा काम जो है वो घर में करवा रही हूँ। मैं जो है वो बेड की शिफ्टिंग करवा रही हूँ। तो दो भैया जी लोग जो हैं वो लगे हुए हैं। तो आप देख ही सकते हैं मेरे दोनों बेड जो हैं वो खुले हुए पड़े हुए हैं। तो नया बेड जो हम लोगों ने लिया था कुशन वाला, उसको मैं अंदर वाले रूम में शिफ्ट करवा रही हूँ और अंदर वाला जो है वो बाहर शिफ्ट करवा रही हूँ। तो ये मेरा बेडरूम है, मास्टर बेडरूम जो है हमारा वो है। तो यहाँ पर बाहर वाला जो बेड नया लिया था ना वो इसमें जो है वो पड़ गया है। तो फाइनली मेरे दोनों बेड जो है वो लग गए और ये वाला यहाँ लग गया। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है कि ये बहुत बड़ा काम था, सच बता रही हूँ आप लोगों को, जो कि हो गया है। और सारा सामान बेड के अंदर ना उन भैया ने ही जो है वो अरेंज किया है और बहुत ही कायदे से जो है वो लगाया है। मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई और ये अब मैं उठा भी नहीं पाऊँगी मैट्रेस क्योंकि बहुत हैवी है। तो जितना भी काम था वो सब कुछ करके गए हैं। बहुत ही अच्छे से उन्होंने अरेंज किया है। इवन जितना पहले था ना उससे भी बहुत ज़्यादा अच्छे से उन्होंने सब कुछ सामान सेट कर दिया है। मैट्रेस बहुत ज़्यादा हैवी है, वरना मैं आप लोगों को दिखा देती। मतलब बहुत ही सही पैसों में उन्होंने जो है वो काम कर दिया है। दो भैया लोग आए थे, दोनों ने कर दिया है। और अभी ये वाला रूम तो फिर भी जो है वो साफ़ सुथरा सा ही है। और ये वाला भी बेड देखो, ये यहाँ पर आ गया है। तो जिसको मैंने जिधर खिसकाना उसकाना था ना वो सब मैंने उनके सामने ही उनसे करवा लिया, क्योंकि फिर बहुत लोड हो जाता है इसके अंदर, फिर हम लोग से तो मुझसे तो खिसकता ही नहीं। तो अभी बस बेडशीट वगैरह बिछा दूँगी और सब कुछ फाइनल हो गया है। अभी जो है वो घर थोड़ा सा मैसी हो गया है, कचरा वचरा थोड़ा यहाँ हो गया है। ये सारे बेडशीट वगैरह हैं, ये मैं अभी बिछा दूँगी तो सब कुछ एकदम क्लीन हो जाएगा। और Husband को पता ही नहीं है कि मैंने इतना काम करवा लिया है। जब वो आएंगे तो कुछ तो कहेंगे ही। मैंने उनको बोला था कि मुझे ये करवाना है, आप किसी दिन भैया लोगों को बुला लेना, पर उन्होंने मना कर दिया। पर सच बताऊँ, मैं आगे तक का सोच के चल रही थी। वो वाला बेड जो है उसमें पीछे पूरा कुशन लगा हुआ है, तो मुझे आगे ना डिलीवरी के बाद वहाँ बैठने में काफ़ी कंफर्टेबल होगा, क्योंकि वो मेरा रूम है, मतलब हमारा रूम है। तो मैं इस वाले में उतना कंफर्टेबल नहीं होती हूँ। मैं अकेले में भी कभी इस रूम में नहीं सोती हूँ, अपना रूम अपना सही लगता है। तो इस चक्कर में मुझे वो बेड उधर करवाना बहुत ज़रूरी था। इवन इन्होंने मुझे ऑप्शन दिया था कि हम बड़ा सा कुशन ले लेंगे, दो कुशन ले लेंगे, पर जितने में देखिए एक कुशन का प्राइस मैंने पूछा था आठ सौ रुपये का एक कुशन था, फिर उसका कवर लेते और दो कुशन तो फिर कितने महंगे पड़ते, और पाँच सौ रुपये में ये मेरा पूरा काम हो गया। तो वो ज़्यादा अच्छा रहा ना, आप लोग <laughs> ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में।
थोड़ा सा जेंट्स लोगों का दिमाग अलग चलता है और लेडीज़ लोगों का दिमाग चलता है अलग तरीके का। तो मेरा दिमाग चला और मैं इनके सामने अगर करती ना मतलब मैं बार बार इनको पोक करती रहती उस चीज़ के पीछे कि मुझे करवाना है करवाना है। मैंने सिर्फ कल बोला था, कल इन लोगों, कल इन्होंने मुझे मना कर दिया कि नहीं ये बहुत झंझट का काम है, नहीं होगा ये वो। और मेरी तो कंडीशन ही नहीं है कि मैं इतना लोड ले पाऊँ कि मैं इन सब बेड्स को खाली करके और उनमें सामान कर पाऊँ। तो मैंने भैया को फ़ोन करने से पहले ही ये चीज़ बोल दी थी कि मैं हेल्प नहीं कर पाऊँगी, थोड़ा मोड़ा कर लूँगी, लेकिन मैं ऐसा नहीं है कि मैं पूरा सामान निकाल के बाहर रखूँ फिर अंदर करूँ, तो वो सब आपको करना पड़ेगा। तो उन्होंने बोला ठीक है, और उन्होंने सच में मुझसे कुछ करवाया भी नहीं। अंदर वाला पूरा बेड एक भैया ने खुद से अरेंज करा, बाहर वाला जो बेड है उन्होंने सामान ला ला के सारा बेड के अंदर रख दिया था। मेरे को बस ये था कि मैं अपने हिसाब से एक आध चीज़ मुझे जहाँ जो रखवानी थी वो मैंने रखवा ली और एक आध अपने आप रख दिया, वरना सारा काम उन्होंने ही किया है। तो आज कल मैंने बात की थी और आज मैंने ये सब करवा लिया है। मैंने सोचा बता के क्यों ही पचड़े में पड़ना है, थोड़ा आर्ग्यूमेंट होता हम लोगों में, कुछ होता तो इससे अच्छा है काम भी हो गया, अब आर्ग्यूमेंट भी नहीं होगा, मुझे कुछ करना भी नहीं पड़ा, Husband को भी कुछ नहीं करना पड़ा। उन्हें ये भी लग रहा होगा कि शायद एक संडे मिलता है उसमें भी मैं ये सब काम फैला लूँगी तो उन पर भी बर्डन पड़ जाएगा, क्योंकि वो होते तो ऑब्वियस है कि उन्हें करना पड़ता। अभी क्या था, मैं अकेली थी तो मैंने बोल दिया भाई मैं नहीं कर सकती, तो उन लोगों ने किया खुद से काम। तो अभी ये मेरा बहुत बड़ा काम हो गया है आगे तक के लिए, वरना क्या था ना, हम लोग जब ये घर चेंज करते तब जाके ये बेड शिफ्ट हो पाते एक दूसरे रूम में, पर अभी जो है वो सब हो गया। मैं फटाक से बेडशीट वगैरह जो है वो बिछा देती हूँ। अंदर वाली तो वो भैया बिछा के ही गए हैं क्योंकि मैट्रेस बहुत हैवी था, तो मैंने कहा आप सही से कर जाओ, तो उन्होंने इस तरीके से बिछा दिया है। तो बेडशीट वगैरह मैंने बिछा दी है और रूम जो है वो पूरा एकदम सेट हो गया है ये वाला, और अंदर वाला भी दिखा देती हूँ मैं आपको। मुझे ऐसा लग रहा है कि बेड थोड़ा सा इधर हो गया है क्योंकि पहले हल्का सा उधर था, इवन मैंने करवाया है तभी भी मुझे अभी भी लग रहा है। इस पर भी बेडशीट मैंने बिछा दी है और सब सेट है। अब पता नहीं ये आएंगे तो इनसे कह के थोड़ा सा हल्का सा उधर करवाऊंगी अगर कर पाए तो, क्योंकि बहुत हैवी हो गया है ये बेड, वरना ठीक है ऐसे ही जैसे पड़ा है वैसे ही ठीक है। तो फ़िलहाल ये सब पूरा सेट हो गया है। और आज धूप इतनी देखो आप कितनी तेज़ वाली धूप है।
बहुत ही तेज़ धूप निकली हुई है। कर्टन में डाल देती हूँ, वरना रूम जो है वो एकदम हो जाएगा गर्म। मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ। मैंने आपको बताया था वो पानी वाला जो पाइप देने के लिए प्लांट्स में ये वाला जो पाइप था, हमने लिया था। तो अभी वो पता है क्या करके आए हैं, मैं दिखाती हूँ आपको। ये हमने इस तरीके से यहाँ पर ये फिट करवा लिया है। पहले ये वाला जो, ये जो पाइप है ना, इसी में हम, इसमें जो टोटी आगे लगती है ना पाइप में, वो इसमें, इससे प्लग से लगाते थे तो बार बार स्पीड से निकल जाता था। तो अभी इन्हीं वाले भैया से हमने संडे वाले दिन ये काम करवा लिया था। तो उन्होंने इस तरीके की ये एल्बो बोलते हैं शायद, ये लगा दी है और एक इस तरीके की एक नॉब लगा दी है, उससे ये पाइप कनेक्ट कर दिया है। और अब ये इससे बेलकनी से उस वाले बेलकनी में जाके निकलता है। तो अभी पानी देने में ना बहुत आराम हो गया है। इस, इधर से जो है वो हमने पास कर लिया है ये। तो अब मैं इजीली पानी जो है वो प्लांट्स को दे पाती हूँ। और संडे वाले दिन ये हमने काम करवा लिया था। और प्रैम जो है ये हमारा कान्हा जी का जो है ये रखा था बेलकनी में, बहुत गंदा हो गया था। तो इसको भी मैंने पाइप से यहीं पर रख के खूब अच्छे से धो वो दिया है। तो अभी मैं फटाक से प्लांट्स को दे देती हूँ पानी, क्योंकि धूप आजकल ना बहुत तेज़ आ रही है। आज तो मुझे लग रहा है कुछ ज़्यादा ही तेज़ है, शायद से मैं सोई नहीं हूँ इसलिए मुझे लग रहा है, क्योंकि ये टाइम मैं सो रही होती हूँ, उठने का टाइम होता है। तो मैं जल्दी से पानी दे देती हूँ। और धूप आप देखो यहाँ पूरे सोफे पे कितनी तेज़ आ रही है। तो ये करती हूँ, उसके बाद मैं आपको और चीज़ें दिखाती हूँ। कुछ चीज़ें मैंने ख़रीदी हैं वो भी आपको दिखा देती हूँ। पहले फटाक से पानी दे देती हूँ। वो वाला पेड़ की ना पत्ते सब झुकने से लगते हैं क्रोटन के, तो उसे पानी देना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने जो तुलसी के सीड्स डाले थे ना, ये देखो आप इसमें अभी शायद दिख नहीं रहा होगा, ये देखो आप कितने सारी जो है वो इसमें निकल आए हैं। और अभी ना इनमें बस स्प्रे करके हमें जो है वो पानी देना है। मतलब अगर हम किसी बॉटल से उसे देंगे तो ये जो है वो अंदर हो जाएंगे, इसलिए इसमें मैं हल्का हल्का स्प्रे जो है वो कर देती हूँ पानी का। और अभी और भी जो है वो ये देखो आप तुलसी में सीड्स जो है वो और इसमें बीज निकल आए हैं, तो ये मैं एक और गमले में जो है वो लगा दूँगी। इस समय शायद सीज़न होता है ये बीज निकलने का, तो बढ़िया है, बहुत सारे पौधे बन जाएंगे। मैंने ना अमेज़न से ये एक ड्राई फ्रूट क्रशर मंगाया था, जो कि काफ़ी अच्छा है। ये दो के पैक में आया था, तो मम्मी ने बोला था कि एक उनके लिए मंगा लूँ, क्योंकि मम्मी भी आने वाली हैं, तो उन वो भी आ, मतलब बहुत सारी चीज़ें बनाती रहती हैं ना, तो उनके भी काम में आएगा। तो मैंने इसको यूज़ करके देखा था, बहुत ही अच्छा निकला। इस तरीके से ये जो है वो होता है। इसके अंदर हमें काजू बादाम जो भी चीज़ें डालनी हैं वो हम इसमें डाल देंगे। और ये जो दिख रहा है ना आपको, इसको इसमें इस तरीके से बस हमें लगाना होगा और यूँ यूँ करके हम जब करेंगे ना तो ब्लेड की हेल्प से सारे क्रश हो जाते हैं और बहुत ही बारीक जो है वो एकदम पतले पतले जो है वो क्रश होते हैं। तो ये वाली मैंने बहुत सही मंगाई थी, ये दो सौ रुपये में मुझे दो मिली है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। पहले मैं हलवा या खीर वगैरह बनाती थी ना तो बड़े एफर्ट्स लगते थे बादाम और काजू वगैरह काटने के लिए, बहुत टाइम लग जाता था मतलब ख़ासतौर से बादाम जो है वो बहुत हार्ड होता है। और आप इंस्टेंट अगर सोच रहे हो कुछ बनाने के लिए तो वरना क्या होता है, बादाम को आप फ्रिज में रख दो तो ईजिली कट जाएँगे। पर अभी क्या है कि आपको तुरंत कुछ बनाना है तो फिर वैसा तुरंत काटने पड़ते हैं। तो उसके लिए मैंने ये मंगा लिया है, बड़ा ही सही है। तो आप लोग अगर लेना चाहते हैं तो ले ले, ले सकते हैं। मैं इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये किसी ने अपना नया ही बिज़नेस अमेज़न पे शुरू किया है, इसके साथ मुझे कार्ड भी आया था कि उन्होंने छोटा बिज़नेस शुरू किया है, तो थैंकफुल है वो बहुत ज़्यादा कि मैंने वहाँ से शॉपिंग की है। तो अगर आप लोग भी लेना चाहते हैं तो ले लीजिए, किसी की हेल्प हो जाएगी इस बहाने से और आपका भी काम आसान हो जाएगा। तो ये मैंने मंगाया था। एक चीज़ और दिखाती हूँ जो बहुत अच्छी ली है, वो मैंने ली है इस तरीके की कढ़ाई। ये देखिए आपको समझ में आ रहा होगा, इस तरीके की कढ़ाई ली है। ये आपने अधिकतर देखी होगी, स्ट्रीट फूड में नूडल्स वगैरह बनाते हैं ना, वो इस तरीके के पैन का यूज़ करते हैं। आप इसको पैन भी बोल सकते हैं, कढ़ाई भी बोल सकते हैं। ये आयरन की है। आ, मैं इसको कढ़ाई इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये पूरी कढ़ाई वाला शेप में है, बस इसमें हैंडल वैसे की जगह इस तरीके का हैंडल है, तो ये वुडन का हैंडल है, काफ़ी सही है, गर्म भी नहीं लगेगा। और अभी मैंने इसको यूज़ नहीं किया है, ये मैंने कल ही जो है वो मंडे मार्केट से परचेज़ किया था। काफ़ी टाइम से, दिवाली के टाइम से मेरा लेने का मन था जब से मैंने इसको देखा था, पर मैं जब दिवाली के बाद गई तो वो लोग हट गए थे। फिर फाइनली मुझे पता चला कि ये मंडे मार्केट में बैठते हैं, तो कल मैंने जाके वहाँ से लिया और उन्होंने मुझे इसका बोला था साढ़े तीन सौ रुपये और मैंने उन्हें बोला ढाई सौ रुपये, तो उन्होंने मुझे ढाई सौ रुपये में ये दे दिया। फिर मुझे बाद में लगा शायद मैंने ढाई सौ रुपये ज़्यादा बोल दिया है। होता है ना ये साइकोलॉजिकली ऐसा होता है कि जब हमारी मतलब कहे हुई चीज़ पे, जबकि वो एक बार में नहीं मानी थी, मतलब उन्होंने बोला कि नहीं तीन सौ, फिर मैंने बोला नहीं ढाई सौ में ही मैं लेके गई थी पहले भी, तो उन्होंने ढाई सौ रुपये में दे दिया। फिर मैं इनको बोली यार शायद से मैंने ज़्यादा बोल दिया, मुझे दो सौ रुपये बोलना चाहिए था। पर ठीक है, स्ट्रीट शॉपिंग जब हम करते हैं तो उतनी भी ज़्यादा बार्गेनिंग नहीं करनी चाहिए, फिर भी मैंने बहुत कर ली। तो ये काफ़ी सही है, इसमें जब भी कुछ भी कुक करूँगी तो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और अभी तो ना इसमें आप देखो इस तरीके का काला काला जो है वो निकल रहा है। इवन मैंने उससे आज अपनी बाई से ही धुलवाया भी था, तभी भी ये अभी क्लीन नहीं हुआ है। इसमें थोड़े दिन तक इस तरीके का ये काला काला निकलेगा, तो मैं इसको खुद से जो है वो अच्छे से क्लीन करूँगी, देन उसके बाद इसमें कुकिंग स्टार्ट करूँगी। तो ये दो चीज़ें ही मैंने परचेज़ की थी, सोचा आपके साथ शेयर कर लूँ। दोनों ही चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। और कल जो है वो हम लोग गए थे मंडे मार्केट, मैंने आपको बताया ही, तो वहाँ से जो है वो सब्ज़ी लेकर आए थे रात में और अभी सब सब्ज़ी देखो ऐसे पड़ी हुई है, क्योंकि सुबह से ना मैं थोड़ा सा बिज़ी थी, काम में लगी थी और फिर ये भैया लोग आ गए तो इसमें बहुत सारा टाइम लग गया। तो सारी की सारी सब्ज़ी जो है वो यहाँ रखी हुई है, इसको भी फटाक से धो के और सुखा के फ्रिज में रखूँगी। और आज है सकट तो हमारे यहाँ सकट मनाई जाती है। बकरा तिल जो होता है ना, उसका बकरा बना के शाम को जो है वो काटा जाता है। तो बेसिकली ये लड़कों के लिए पूजा होती है तो मेरे, मेरी सासू माँ जो है वो करती हैं इनके लिए। तो हमारे शाम में तारों की छाँव में बकरा कटवाया जाता है, किसी किसी के यहाँ सुबह भी हो जाती है। तो आज मैंने जो है वो कान्हा जी का श्रृंगार किया है, वो आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। बहुत सारे लोग केशव को देखने के लिए ही सिर्फ आते हैं और मैं नहीं दिखा पाती हूँ तो मुझे बुरा भी लगता है। तो आज श्रृंगार किया है तो ज़रूर से आपको दर्शन करवा देती हूँ। आज मैंने इनको पहनाई है ये वाली ड्रेस। कोई भी त्यौहार होता है तो मैं इस तरीके की ड्रेस ही पहना देती हूँ। और कुछ ऐसा सा मैंने करा है श्रृंगार। अभी थोड़ा सा लाइट कम लग रही है इसलिए आपको थोड़ा डल दिख रहा होगा। और ये हैं लड्डू माधव और ये हैं केशव। तो ये हो गया आज के श्रृंगार दर्शन। काफ़ी दिन से बहुत सारी मलाई जो है वो इकट्ठी हो गई थी और मैं घी जो है वो बना ही नहीं पा रही थी, क्योंकि उतना ज़्यादा अभी ना फ्रीक्वेंटली जो है वो फुल क्रीम वाला दूध नहीं मिलता है, तो मैं सोचती हूँ थोड़ी अच्छी क्वांटिटी में हो जाए। तो उस चक्कर में काफ़ी दिन हो गए मतलब मलाई को इकट्ठा होने में। तो मैंने सोचा कि चलो आज ठीक दिन है, आज मैं घी बना लेती हूँ। इवन आज काम थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था, पर मुझे ये बेड वाला पता ही नहीं था, कुछ प्लान ऐसा नहीं था कि आज के आज ही मुझे करवाना है। तो मैंने मलाई ना सुबह ही फ्रिज से, फ्रीज़र से बाहर निकाल के जो है वो रख दी थी।
फिर वो मेल्ट हो जाती है और अगर आप उसको नहीं मतलब बनाओ ना मक्खन तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है मतलब मक्खन निकलने में और बहुत ऐसे क्रीमी क्रीमी जैसा हो जाता है। तो मैंने सोचा चलो लगे हाथ कर ही लेती हूँ। वैसे भी अब मैं मिक्सी में जो है वो चलाने लगी हूँ ना जब से तब से मुझे काफ़ी इजी लगने लगा है। फेस वॉश कर लिया, थोड़े बाल वाल काट लिए, अब थोड़ा सा फ्रेश फील कर रही हूँ। थोड़ी सी थकान भी महसूस हो रही है, जबकि मैंने कुछ भी नहीं किया है, फिर भी मुझे थोड़ी सी थकान महसूस हो रही है। और ये साइड बाय साइड बन रहा है मेरा घी, तो इसमें तो अभी लगने वाला है टाइम। मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ, कल हम लोग ना मंडी गए थे, तो वहाँ से इस ये इस तरीके का कोई फल था, तो हमें पता नहीं था कि ये क्या है। उसने पता नहीं कुछ तो, धूप देखो आप कितनी तेज़ है, इसका कुछ तो नाम जो है वो बताया था, मैं भूल गई। तो उन्होंने मुझे आ, मतलब बोले आप खा के देखिए, बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्टी मीठा होता है। तो ये मुझसे बोले थोड़ा सा टेस्ट करके देखो, पर मुझे अभी ना डर लगता है कि कौन सी चीज़ नुकसान ना कर जाए। तो मैंने बोला नहीं नहीं मैं नहीं खाऊंगी। तो ये बोले थोड़ा सा पीस खा के देखो। जब मैंने खाया ना तो इतना मीठा था, मतलब चीनी एकदम समझ लो आप, इतना ज़्यादा मीठा था। और ये खरबूजा है, ये कुछ अलग टाइप का खरबूजा है, लेकिन खरबूजा ना उतना मीठा नहीं होता, ये बहुत ज़्यादा मीठा है और टेस्टी भी है और सॉफ्ट भी है। तो ये हमने, मैंने कहा ले लो कुछ अच्छा सा, मतलब खरबूजा ना अक्सर फीका निकल जाता है तो मन ख़राब हो जाता है। तो हमने ये दो लिए, पचास रुपए के दो मिले थे। फिर एक अंकल जी खड़े थे, उन्होंने भी <laughs> देख के जो है वो ले लिया, क्योंकि उन्होंने मुझसे पूछा कैसा है, तो मैंने कहा अंकल जी बहुत मीठा है, आप आप भी ले लीजिए। तो उन्होंने भी ले लिया। और अमरूद दिखाती हूँ आपको मैं, इतने बड़े बड़े साइज़ के अमरूद मिले हैं ना, ये देखो आप। ये आपको ना वीडियो में ऐसे छोटा दिख रहा होगा, लेकिन ये बहुत बड़ा अमरूद है। तो ये अमरूद मिला था, तो ये बीस रुपए का एक और पचास रुपए के तीन ऐसे मिल रहे थे। तो भाई वही हम लोगों की इंडियन सोच तो हमने पचास रुपए के तीन लिए, बीस रुपए का एक नहीं लिया, क्योंकि उसमें हो रहा था लॉस। और मतलब मैंने सोचा कि चलो, वैसे मैं इतना अमरूद खाना पसंद नहीं करती हूँ, क्योंकि मुझे अकेले ही खाना पड़ता है और ये इतना बड़ा था, मुझे लग रहा था अगर मैं काट लूँगी ना तो मुझे पूरा अकेले कैसे खा पाऊँगी। तो मैं लेने में थोड़ा सा डर लग रहा था, लेकिन जब भी मैंने आज जैसे सुबह भोग में लगाया ना तो मैंने दोपहर में इसको काट के खाया, काला नमक डाल के, इतना ज़्यादा मीठा अमरूद है और इतना सॉफ्ट है, कुछ अलग ही तरीके का अमरूद है। मतलब मैंने ऐसा अमरूद मैंने आज तक नहीं खाया तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। आधा मैं खा पाई क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा था, आधा खा पाई, आधा मैंने फ्रिज में काट के रख दिया है तो किसी टाइम खा लूँगी। कहते हैं फ्रूट्स जो है वो दिन में ही खाने चाहिए मतलब मेरे पापा ऐसे बोलते हैं कि शाम में फ्रूट्स नहीं खाने चाहिए। तो मैं जो भी खाती हूँ ना, एप्पल, ऑरेंज जो भी खाती हूँ वो मैं दिन में ही खाती हूँ। दिन से सेंस है मेरा कि मैं पाँच बजे से पहले पहले खा लेती हूँ। ऑरेंज तो फिर भी खा लेती हूँ पाँच छः बजे भी, लेकिन कोशिश करती हूँ कि आ, मतलब पाँच बजे से पहले खाऊँ। और एप्पल तो हमेशा बारह एक बजे के आसपास जो है वो मैं खा लेती हूँ। वैसे मॉर्निंग में खाओ तो और ज़्यादा अच्छा होता है। तो फ़िलहाल हम ये दो फल जो है वो कुछ नए तरीके के लेकर आए थे। अमरूद तो पुराना है, पर इस तरीके का अमरूद जो है वो मैंने मतलब इससे पहले नहीं खाया था। तो वो अभी मुझे छीलनी है ढेर सारी मटर, आप देखो एक किलो मटर रखी हुई है, वो छीलनी है। और आज सकट है तो आज कढ़ाई रखी जाएगी, क्योंकि पक्का खाना बनता है तो मैं बनाऊंगी रात में पालक पनीर और पूड़ी और कुछ भी नहीं। आज सुबह जो है वो ऐसे ही नॉर्मल खाना बना था, ये जो लेकर गए थे टिफ़िन में गोभी आलू, तो रात में पालक पनीर और पूड़ी बनाऊंगी। ये पालक देखो मैंने जो है वो कल बॉक्स में रख दी थी, जो स्टोरेज बॉक्सेस मंगाए हैं मैंने उसमें, और कल रखी थी और आज एकदम फ्रेश निकली है। और अगर हम इसको पेपर में या टिश्यू में या कपड़े में भी रैप करके रखते हैं ना तो भी ऐसी फ्रेश नहीं मिलती है। पर अभी देखो आप कितनी एकदम फ्रेश फ्रेश निकली है, जैसे अभी मैं मंडी से लेके आई हूँ। तो आप लोग भी ना वो बॉक्सेस ले लें, आ, मतलब काफ़ी अच्छे हैं वो और बहुत अफोर्डेबल भी हैं, तो अगर लेना चाहते हैं तो ज़रूर ले लें। तो पालक को मैंने बीन के जो है वो अच्छे से धो लिया था, बस कुकर में इसको एक से दो सीटी आने तक जो है वो उबाल लूँगी। तो मैं पालक पनीर बनाने जा रही हूँ। यहाँ मैंने दो से तीन हरी मिर्च लिए हैं, थोड़े से काजू लिए हैं और आधी चम्मच से थोड़ी सी कम जो है वो चीनी ली है, उससे कड़वाहट जो है वो पालक की निकल जाती है। दो सीटी लगा दूँगी और घी मेरा जो है वो बन गया था, तो मैंने सोचा इसको बर्तन में कर लेती हूँ और इसी कढ़ाई में जो है ना वो मैं पालक पनीर बना लूँगी, क्योंकि बिल्कुल भी स्टिक नहीं हुआ है। मतलब कढ़ाई में मैं चलाती रही थी ना बराबर, तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं हुआ था कि वो चिपक गया हो और मैं उसे यूज़ ना कर पाऊँ। तो मैं इसी कढ़ाई में पालक पनीर बना लूँगी।
तो पालक पनीर के लिए मैंने यहाँ लिया है देसी घी, इसमें थोड़ा सा गर्म होने के बाद इसमें मैंने डाल दिया है तेज़पात और उसके बाद हम टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। तो टमाटर की प्यूरी जो है मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर ले लिए थे, वही जो है वो पेस्ट बना के डाल दिया है। तो बस इसको थोड़ा सा कुक होने देंगे और उसको फिर देखते रहेंगे चला चला के। यहाँ मैंने थोड़ा सा कुक होने के बाद गरम मसाला और धनिया पाउडर डाल दिया है। अभी सिर्फ यही चीज़ डालेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर भी डाल दिया है क्योंकि हरी मिर्च हम पहले डाल चुके हैं, इसलिए लाल मिर्च का यूज़ जो है वो कम करेंगे। बस मसाला जैसे ही हमारा जो है वो कुक हो जाएगा, इसमें मैं कसूरी मेथी डाल दूँगी और इसको चलाने के बाद फिर से हम मसाले को जो है वो कुक करेंगे। palakpaneerrecipe मैं काफ़ी बार अपनी चैनल पे जो है वो शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन फिर भी कुछ लोग नए जुड़ते हैं, इसलिए मैं एक बार फिर से बहुत क्विकली बता देती हूँ। तो बस यहाँ हमारा मसाला भुन गया है। यहाँ मैंने पालक का पेस्ट बना लिया था थोड़ा सा ठंडा होने के बाद, और इसको बस हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से जो है वो मिला लेंगे। थोड़ा सा पानी हम इसमें ऐड कर देंगे अभी, जितना हमें जिस हिसाब से हमें चाहिए ना, राइस से खाना है, पराठे से खाना है, उस हिसाब से हम इसको अपने हिसाब से कर सकते हैं। बहुत पतला बहुत गाढ़ा जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं। तो मैं ठीक ठाक सा रख रही हूँ और बस यहाँ पर जो है वो अच्छे से देखिए पालक भी जो है वो हमारी पक गई है। तो यहाँ हम पनीर डाल देंगे। पनीर ऐड कर दे रही हूँ मैं यहाँ पर। मैंने ट्रायंगल शेप में जो है वो आज पनीर कट किए हैं, वैसे मैं हमेशा स्क्वायर ही जो है वो कट कर लेती हूँ। तो बस ये ऑलमोस्ट तैयार हो गया है, थोड़ा सा इसको और पकने देंगे। साइड बाई साइड मैं यहाँ बना रही हूँ पूड़ी। तो आज मैंने सकट था तो सोचा ये कढ़ाई जो है वो रख लेती हूँ। तो काफ़ी बार इस कढ़ाई को मैंने धोआ और उसके बाद जो है वो मैंने इसमें पूड़ी बना ली है, क्योंकि काला रंग निकल रहा था ना, तो बहुत ही कम ऑयल लगा इसमें, आप देख सकते हैं ज़रा से ऑयल में बहुत सारी पूड़ियाँ बन के तैयार हो गई। और खाना जो है वो मेरे इन लॉज लेकर आ रहे हैं, वो लोग भी आ रहे हैं, तो वो खाना लेकर आ रहे हैं, इसलिए मैंने शगुन के लिए, क्योंकि आज त्यौहार है तो इसलिए कढ़ाई रख ली थी, पालक पनीर और पूड़ी बना लिया है। तो पालक पनीर बन के तैयार हो गया है। यहाँ पर मैं इसमें बस बढ़िया सा तड़का दे रही हूँ। आप लोग लहसुन प्याज खाते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा लहसुन जो है वो चॉप करके डालिएगा, फिर कश्मीरी लाल मिर्च और बस तड़का लगा दीजिए। तो बहुत ही बढ़िया, इससे प्रेजेंटेशन भी बहुत अच्छी सी लगती है, एकदम देखने में बहुत सुंदर लगता है और आ, मतलब टेस्ट भी बहुत अच्छा आ जाता है। तो मैं लहसुन हम लोग नहीं खाते हैं, इसलिए मैं लहसुन ऐड नहीं करती हूँ। और आज तो वैसे भी त्यौहार है और मेरे इन लॉज भी जो है वो प्याज लहसुन बिल्कुल भी नहीं खाते हैं। तो बस मम्मी लोग जो है वो सकट की पूजा करने आ रहे हैं। तो वहाँ मेरी ननद के यहाँ मेड लगी हुई है खाने वाली, मतलब तो वो खाना वाना बना के ला रहे हैं। यहाँ मैंने थोड़ा बड़ा अपने आप से बना लिया है। तो बस पनीर का एक क्यूब मैंने रोक लिया था, उसको अच्छे से ग्रेट कर दिया है, जिससे देखने में सुंदर भी लगता है। और इसको मिक्स कर लो तो एकदम बढ़िया ग्रेवी हो जाती है। यहाँ पूजा की मैंने तैयारी कर ली थी, मतलब तैयारी क्या, मैंने चौक बना दिया था और दिया बना के रख दिया था। तो मम्मी लोग आए और पूजा की तैयारी जो है वो उन्होंने अपनी करी। तो आप देख रहे हैं ये बड़ी सी स्टील की थाली में जो है वो बकरा बनाया गया है तिल का।
वही जो है वो काटा जाता है। तो उसका जो सर होता है ना वो काटते हैं, तिल और गुड़ का बनाते हैं। तो जिन लोगों के यहाँ सकट होता है उनको पता होगा। तो मेरे Husband काटेंगे और मेरी ननद का जो Husband है वो काटेंगे, मतलब लड़के ही जो है वो काटते हैं। तो यहाँ मम्मी पूजा कर रही हैं और कथा वथा पढ़ी जाती है, तो मैंने दो कथा पढ़ी। बस इसी तरीके से आज का दिन जो है वो निकल गया। I hope आपने आज का व्लॉग एंजॉय किया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपको एक नए इंटरेस्टिंग से व्लॉग के साथ। Till then bye bye.